नबस्कात दूस्तों एक बर्फिट से आपका स्वागत है हिंदीटा की यूट्यूब चैनल पर और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Pinterest के बारे में कि कैसे Pinterest से आप अपनी website या blog पर unlimited traffic लेके आ सकते हैं जहां एक तरह भी और जितनी social network हैं जैसे कि आप देखें Facebook हो Twitter हो Instagram हो इन से अपनी website पर traffic लाना या blog पर traffic लाना काफी cutting हो चुका है जहां 2017 में Facebook page बना के traffic लाना बड़ा आसान था Facebook की जो post थी उसकी reach बहुत जादा होती थी जतने like होते थे उन सब के पास notification जाता था और काफी ज़्यादा traffic Facebook से आता था एक दिन का शायद 2000 विजिटर का traffic तो मैंने ही खुद ट्राइ किया था 2000-3000 का लेकिन अब 2018 में जैसी Facebook ने change किया तो reach में change हो गया और अब आप चाहे एक लाग भी जिस पे page पे like हो उस जो post है उसकी भी reach बहुत जादा नहीं होती है आपको उस पे भी paid promotion करके ही करना होता है अब इधर और जितने भी हैं चाहें Instagram हो Instagram में आप link नहीं लगा सकते किसी भी post में 10,000 जो आपके followers हैं उनके बाद आप लगा सकते हैं और stories में लगा सकते हैं और stories में भी वो 20 घंटे के लिए रहती है तो उसका भी कोई ज्यादा use नहीं है अब इधर आप देखें Pinterest पे तो Pinterest पे आप एक Pinterest जो है social network भी है इसके अलावा Pinterest जो है एक search engine भी है लेकिन इसका जो SEO है Pinterest का ये काफी सरल है Google की अपिक्षा Google का जो SEO है बहुत complex है बहुत मुश्किल होता है पुरानी website के मुकाबले rank करना अब यहाँ Pinterest में क्या होता है ये बहुत आसान है आप चाहे जितनी पुरानी website हो चाहे कुछ भी हो आप चाहे जितने नहीं हो उससे कोई फरक नहीं पड़ता है फरक पड़ता है आपके content से और its strategy से आप जो भी मैं आपको इस वीडियो में सिखाने बाला हूँ पूरा देखिएगा ये 9 step है और 9 step आप अगर follow कर लेते हैं तो यकीन मनिए आप धेड़ सारा traffic unlimited traffic जितना traffic आप चाहें अपनी website या blog पे लेके आ सकते हैं तो प्लीज पूरा वीडियो जरूर देखिए का एक और बात में बता देता हूँ पहले ही मैं बता दूँ कि ये कोई चमतकार नहीं है इसे चमतकार मां समझेगा कि धेर सारा traffic आज आप काम करेंगे कल से आने लगे थोड़ा महनत का काम है लेकिन traffic बहुत अच्छा आएगा यकीन मानिए चलिए शुरू करते हैं तो step number एक यह है कि आपने यदि प्रिंटरेस्ट अकाउंट नहीं बनाया तो पिंटरेस्ट अकाउंट जाके बना लीजिए गूगल से आप जाके बना सकते हैं इसके बाद उस साइट को एड करके verify कीजिए अपने सारे social networks उसमें add कीजिए और उसके बाद आप rich pins के लिए apply करिए rich pins को enable करिए link में नीचे description में दे रहा हूं उस पे click करके जैसी आप अपने URL को डालेंगे तो rich pins के लिए वो बता देगा rich pins enable करने के लिए आपको कोई ना कोई जो SEO plugin है उसका होना जरूरी है या तो used हो या आपके पास rank math हो या SEO all-in-one हो इन में से कोई भी हो तो आप आपके लिए आसान हो जाएगा इसके लावा चलते हैं अब दूसरे step पे यहाँ पर आपको करनी है तीन चीज जूसरे step में आपको अपने business name में आपने जो भी आपक चलते हैं नमबर तीन में आपको यह करना है कि जितने भी आपके board हैं जो आपने बनाए हैं अब उन से related यानि की आपके niche से related जो सबसे popular post हैं हर board में कम से कम 20-20 pin आप जाके save कर दीजे पिन का मतलब अगा या आप नहीं समझते हैं जो image होती है उनको save करना Pinterest पे pin कहा जाता है जाए ढूड़िए 20 सबसे popular pin को save कर दीजे हर एक board के अंदर अब देखते हैं अगला step नमबर चार में अपने niche से related जितने भी आपको board मिलते हैं उनको सबको follow करें जितने influencer मिलते हैं उनको follow करें और इसके अलाबा group boards को भी जरूर follow करें group boards follow करने के लिए आप pingroupie.com पे जा सकते हैं उसका link मैंने नीचे description में दिया है वहाँ जाके अपने niche को या जो भी आपका related keyword से सर्च कीजे आपको धिर सारे groups मिल जाएंगे उनको join करिए उन groups में फिर आप share कर पाएंगे तो यह आपको काम करना है और एक और काम करना है इसक इस तरह के भी आप comment करना पसंद करें अच्छा लगे अच्छा कर दीजे खराब लगे खराब कर दीजे लेकिन खराब comment मत कीजेगा अच्छे comment कीजेगा और अच्छी pins ही ढूड़िएगा तो उन पर जाके आपको comment करना है यानि कि एक social networking की तरह आपको काम शुरू करना है चलिए अब अगला देखते है नंबर पांच नंबर पांच बेहद valuable content बनाई है जो कि बहुत जबरदस content हो ऐसा content कि जो लोगों की life में कुछ value जोड़ दे ऐसा content बनाई है जिसको लोग वास्तव में ढूड़ रहे हो जिसकी लोगों को वास्तव में जरूरत हो जिससे कोई उनका जो समस्या है वो वास्तव में हल हो जाए खूब सारा research कीजे बहुत जबरदस content बनाई है और उस content को अपने pin से जोड़िए आगे मैं बताऊंगा कैसे क्या size आपको pin का रखना है क्या करना है कहां बनाना है ये भी studio मताने बाला हूँ तो number 5 हो गया ये आप चलते है number 6 अब आते है number 6 पर अच्छी से अच्छी image बनाई है मैंने link नीचे दिया हुआ है canva.com पर उस पर जाएए और Pinterest सर्च करके Pinterest का image बनाई है उसमें बहुत सारी template अल्रेडी available है तो आप just text change करके बना सकते हैं अब एक ही जो आपने बहुत अच्छा content create किया है अच्छा content कैसे बन image बना सकते हैं Pinterest पर यह duplicate content नहीं माना जाता है क्योंकि Pinterest के लिए जो image है वो content है ना कि आपका link तो आप लेकिन हाँ उसमें आप जो भी image बनाएंगे text सब में अलग-अलग रखिएगा और keywords भी अलग-अलग रखिएगा तो बस आपको इतना करना है कि अब जाना है canva.com पर औ बहुत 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 बैतरीन images 600 by 900 की और और वहां पर sizes available हैं Pinterest के लिए वैसे सबसे सही size यह है 600 by 900 तो आब यह image आपने बना ली 4-5-6 या जितनी भी image आप बनाना चाहते हैं किसी एक ही अपने content के लिए अलग-अलग और बहुत attractive उनका title रखिए image में text रहे हैं same material available होना चाहिए उस link पे जिस link पे आप उस image को जोड़ रहे हैं तो यह हो गया हमारा step number 6 अगला चलते है step number 7 step number 7 बहुत important है हर दिन at least आपको 5 pin save करने हैं मतलब 5 pin अपनी तरफ से करने हैं और उन 5 pin को आपको जाना है अपने related जो भी आपने board बनाए हैं उनमें जाके save करना है धियान रखिएगा कि आपको boards को भी subcategories में बाटना है ऐसा ना हो कि आप उसी में save करते हैं जितने daily करना है अब उस pin के अंदर जो आपने image बनाई है उस image का नाम भी आपका जो होना चाहिए वो ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए JPG1 ऐसा करके नहीं होना चाहिए जो भी अगर आपने math का लिख रहे हैं तो image का नाम लिखिए math या जिस तरह का भी आप बना रहे हैं उस तरह का और उसको उसी related board पे save कीजिए इसके बाद आप उसके अंदर जो title उसका बनाएंगे उसमें भी keyword डालिए उसके description में भी keyword डालिए और उसके अलावा आप hashtag भी उस पे जरूर लगाए तीन से चार hashtag ही लगाएं इससे ज़्यादा hashtag ना लगाएं क्योंकि Pinterest पे होता है spam filter तो हो स keywords ढूणेंगे आपको क्या करना है कि उपर type करना है जो भी आपका नीश है उसे related जो भी keyword है आपका उसे type करना है और वहाँ पे वो keyword suggestion आपको देगा Pinterest जहां उपर सर्च में तो वो keyword suggestions आपके आएंगे आप उनको use कर सकते हैं इसके अलावा आप Google पे भी जा सकते हैं Google पे भी search कर सकते हैं नीचे related keywords आते हैं उनको भी आप use कर सकते हैं इसके लावा और धेर सारी हैं उबर सजेस्ट है उस पर भी जा सकते हैं जहां पर वो दिखाता है कि कौन सा keyword कितना search करा लेकिन वो फिर Google के लिए उप्योगी हो जाती है तो जहां तक है आप क्योंकि Google search और Pinterest search दोनो लग लग है जहां Google पे लोग आजकल question लिखना पसंद करते हैं वहीं अगर वो Pinterest search करते हैं तो दो से तीन word ही लिखते हैं अगर Google पे जाएंगे तो how to do this लिखेंगे तो अगर Pinterest पे अगर जाएंगे तो images के बारे में ही most लिखेंगे कि भई माल लीजे travel के बारे में लिखेंग आप लगाएं वो सबसे वहतर होगा अब देखते हैं number 9 number 9 है patience आपको अब इतना काम करने के बाद जो आखरी के 3 या 4 steps हैं उनको daily करना है क्योंकि उपर वाले तो आप already कर चुके होंगे और इनको आपको करते रहना है एक से डेर से दो महीना आपको result मिलना शुरू हो जाए आप patience रखी और लगातार ये करते रही है और यकीन मानिए कि आपको एक महीने से डेर महीने के अंदर या दो महीने के अंदर इतना बहतरीन result मिलेगा जो आप Google पे इतनी महनत कर रहे हैं उससे नहीं मिला था अभी तर और खास तोर पर इस तरह की website जो सुविचार डालते हो या जो craft डालते हों डिजाइन डालते हों क्योंकि Pinterest पे 70% जो traffic है वो महीलाओं का है तो इन पे जादा clicks आते हैं और images जो हैं वो खास्तोर पर इनकी जादा अच्छी बन पाती हैं तो उनके लिए तो एकदम बहुत जबरदस्त मौका है Pinterest आप इसको जरूर भुना लीजे और जो और भी हैं उनके लिए लगबग लगबग इन तरह की चीजों के लिए लगबग 80% traffic इन चीजों पे आता है और 20% traffic जो है बाकी सब चीज पे आता है लेकिन फिर भी आपका हर जो topic आप इस पे लिखेंगे और इस image अगर अच्छी बनाएंगे तो किसी भी topic पे आपको ब एक डेड़ महीने में तो प्लीज ये वाला जरूर आप करके देखेंगे और अगर एक डेड़ महीने बाद बहुत अच्छा traffic आ रहा है तो प्लीज कमेंट करके जरूर मुझे बता दीजेगा कि हाँ ये हमें इससे लाब हुगा दोस्तों मुझे आशा है कि आपको वीडिय आने वाले हैं और भी मैं कुछ experiment कर रहा हूं तो अगर वो सफल होते हैं तो मैं वीडियो जरूर बनाऊंगा आगे और पिंट्रेस के बारे में और भी जो जो नई नई चीजे मिलेंगी मैं जरूर बताऊंगा अगर आपको वीडियो पसंद आयो तो लाइक कर दीजेगा य